नमस्ते दोस्तों, आप सभी का फिर से तहे दिल से स्वागत है। हमारे इस चैनल पे बहुत दिनों से हम अलग-अलग टॉपिक्स को एक्सप्लोर करते आ रहे हैं। आज भी हम एक और टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं, जिससे आप बहुत सा नॉलेज इस वीडियो से इकट्ठा कर सकोगे। जैसे कि आपको पता है कि हमारे पूरे बॉडी को बोन्स सपोर्ट करते हैं, उसे शेप प्रोवाइड करते हैं और बोन्स के ही हेल्प से हम मूवमेंट कर सकते हैं। बट आपने कभी सोचा है हमारे बॉडी में जो जॉइंट्स है, जैसे कि shoulder joint, knee joint, hip joint, ये सारे जॉइंट्स मूवमेंट कैसे दिखाते हैं? सो, इसे मूवमेंट प्रोवाइड करने के लिए और बोन्स को एक दूसरे के साथ अटैच करने के लिए इनमें कुछ स्ट्रक्चर होता है, जिसे Tendon और ligament कहते हैं। तो आज हम इसी के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। सो, आज का हमारा टॉपिक है difference between tendon and ligaments. तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Tendon और ligament ये क्या चीज़ है और बाद में इसके डिफरेंस डिस्कस करेंगे। So what is a tendon? A tendon is a band of tissue that connect muscles to bones. मतलब Tendon ये टिश्यू से बना हुआ एक बैंड जैसा स्ट्रक्चर है जो मसल्स और बोन्स को एक दूसरे से कनेक्ट करता है। जैसे कि इस डायग्राम में देखिए, ये जो वाइट कलर का पोर्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये है Tendon. ये Tendon इस स्केलेटल मसल और इस bone को एक दूसरे के साथ जॉइंट रखता है। ये जो बीच वाला वाइट स्ट्रक्चर है उसे हम कहेंगे tendon. Now what is ligament? A ligament is an elastic band of tissue that connects bone to bone. मतलब ligament ये भी टिश्यू से बना है जो कि इलास्टिक टिश्यू का बैंड है जो बोन्स को bone से कनेक्ट करता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, ये एक bone है, ये दूसरा bone है और इन दोनों बोन्स को जॉइन करने वाले यहाँ पे होंगे लिगामेंट्स। तो ये दोनों बोन्स के बीच में ये जो दिखाई दे रहा है ये होते हैं ligament. फिर से देखिए, Tendon क्या है? तो Tendon ये टिश्यू है जो मसल्स को bone के साथ जॉइन करता है। और ligament क्या है? Ligament ये भी एक इलास्टिक टिश्यूज है जो बोन्स को bone के साथ जॉइन करता है। तो ये हुआ Tendon और ligament.
अब हमारे बॉडी में जो बोन्स ने जॉइंट्स बनाए हैं वहाँ पे इन दोनों के अलावा, मतलब Tendon और ligament के अलावा और एक स्ट्रक्चर आप लोगों को दिखाई देगा जो होता है cartilage. अब cartilage क्या है? So cartilage is a soft rubbery gel like coating on the ends of the bones. मतलब cartilage ये सॉफ्ट जेल लाइक कोटिंग है जो bone के एंड्स के ऊपर होता है। मतलब जहाँ पे दो बोन्स एक दूसरे से अटैच होते हैं उनके एंड पे cartilage का कवरिंग होता है। जैसे कि इस डायग्राम में देखिए, ये एक bone हुआ और ये दूसरा bone हुआ, तो ये दोनों bone ने जॉइंट बनाया है। तो ये जो पहला वाला bone है और ये जो दूसरा वाला bone है, इन bone के एंड्स पे, मतलब जहाँ पे ये जॉइंट बना रहे हैं वहाँ पे उनके एंड्स पे ऐसे ऊपर एक कोटिंग रहता है। उस कवरिंग को हम कहेंगे cartilage. Cartilage ये दो बोन्स में फ्रिक्शन नहीं होने देगा और हम इजीली मूवमेंट कर सकेंगे। तो ये होता है cartilage. चलिए अभी Tendon और ligament में क्या डिफरेंस होता है ये देख लेते हैं। तो सबसे पहला डिफरेंस है tendons connects skeletal muscles to bone. तो Tendon क्या करेंगे? मसल्स को बोन्स के साथ कनेक्ट करेंगे। और ligament क्या करेंगे? कनेक्ट्स bone टू bone. तो bone को bone के साथ जोड़ने का काम ये ligament करते हैं। तो ये हुआ Tendon, मतलब स्केलेटल मसल्स को इस bone के साथ ज्वाइन करने का काम ये Tendon करेगा और ligament ये दोनों बोन्स को एक दूसरे के साथ ज्वाइन करेगा। सेकेंड जो डिफरेंस है वो है tendon connects the end of the muscles to the bone. अब मतलब क्या हुआ कि ये क्या करेंगे, मसल्स को एंड, bone के एंड को कनेक्ट कर देगा और ligament क्या करेगा, bone को अटैच करेगा और जॉइंट बना देगा। Tendon और ligament में इनके फंक्शन के बेसिस पे और एक डिफरेंस हम बोल सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि Tendon ये मसल्स को bone के साथ जॉइन करता है, तो इस वजह से ये Tendon हमें मूवमेंट प्रोवाइड करता है। तो Tendon का फंक्शन हुआ हमें मूवमेंट प्रोवाइड करने का, वो काम करता है। और ligament, जैसे कि आपको पता है कि ligament ये bone को bone के साथ जॉइंट करता है, तो इस वजह से हमें प्रॉपर स्ट्रक्चर मिलता है। तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि हमारे स्ट्रक्चर को, bone के स्ट्रक्चर को होल्ड करने का काम ये ligament करता है। ठीक है, तो ये हुए इनके फंक्शन। नेक्स्ट जो डिफरेंस का पॉइंट है, टेंडॉन्स ये टफ और इलास्टिक नेचर के होते हैं और ligament ये इलास्टिक नेचर के रहेंगे। नेक्स्ट डिफरेंस है, Proteoglycan content is low and ligament में क्या है? Proteoglycan content is comparatively more. अब ये प्रोटियोग्लाइकैन क्या है? तो प्रोटियोग्लाइकैन मतलब ये कुछ मॉलिक्यूल्स का ग्रुप है जिसमें प्रोटीन और शुगर आते हैं। तो जो प्रोटियोग्लाइकैन Tendon में है उनका कंटेंट ये कम रहेगा और जो ligament में प्रोटियोग्लाइकैन का कंटेंट है वो Tendon के कंपैरिजन में हाई रहेगा। नेक्स्ट डिफरेंस का पॉइंट है each muscle contains only one tendon. तो हर एक मसल के पास सिर्फ एक Tendon रहेगा। और ligament का क्या पॉइंट रहेगा? Each joint contain many ligaments. तो हर एक जॉइंट के पास बहुत से लिगामेंट्स होंगे। तो ये भी एक डिफरेंस का पॉइंट हुआ। नेक्स्ट जो डिफरेंस है वो है tendons are white in colour. तो Tendon का कलर जनरली वाइट रहेगा और जो ligament का कलर है उनका कलर रहेगा येलो। नेक्स्ट पॉइंट है fibroblast lie in a continuous row. और ligament में क्या है? फाइब्रोब्लास्ट आर स्कैटर्ड। अब ये फाइब्रोब्लास्ट क्या है? तो फाइब्रोब्लास्ट ये सेल का टाइप होता है जो कनेक्टिव टिश्यू बनाते हैं। ये जो सेल्स होते हैं ये मिल के कनेक्टिव टिश्यू बनाते हैं। तो जो टेंडॉन्स में फाइब्रोब्लास्ट होते हैं वो कंटिन्यूअस फॉर्म में दिखाई देंगे और जो ligament में फाइब्रोब्लास्ट होते हैं वो स्कैटर्ड फॉर्म में दिखाई देंगे। नेक्स्ट पॉइंट है the fibres are compact and present in parallel bundle. तो टेंडॉन्स में जो फाइबर्स होते हैं वो पैरेलली अरेंज होते हैं। तो यहाँ इस डायग्राम में देखिए, यहाँ पे ये अरेंजमेंट कैसी है, ये पैरेलल अरेंजमेंट में ये फाइबर्स टेंडॉन्स में दिखाई देंगे। और जो लिगामेंट्स होते हैं, लिगामेंट्स में ये फाइबर्स ये पैरेलली अरेंज नहीं रहेंगे और they are compactly pack. But ये जो फाइबर्स है ये लिगामेंट्स में कॉम्पैक्टली पैक, पैक दिखाई देंगे। तो ये भी इनका एक डिफरेंस का पॉइंट हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है टेंडॉन्स के कोई सब टाइप्स नहीं होते हैं, मतलब Tendon का कोई क्लासिफिकेशन नहीं है। बट जो ligament होते हैं तो हमारे बॉडी में जो बोन्स है, जो जॉइंट्स है, वहाँ पे ligament के अलग-अलग टाइप दिखाई देते हैं। तो बेसिकली थ्री टाइप्स होते हैं लिगामेंट्स के, वो है आर्टिकुलर ligament, रेमनेंट ligament और पेरिटोनियल ligament. तो Tendon के कोई सब टाइप नहीं है, बट ligament के थ्री टाइप्स होते हैं, वो है आर्टिकुलर ligament, रेमनेंट ligament और पेरिटोनियल ligament. तो ये होता है कंप्लीट Tendon का स्ट्रक्चर और इन दोनों का डिफरेंस। अगर ये टॉपिक आप लोगों को समझ में आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.
आने वाले वीडियो में हम आर्थराइटिस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाले सारे वीडियोस आप तक इजीली पहुंच सके। आज के इस वीडियो जैसे और भी एजुकेशनल टॉपिक्स अगर आपको मेरे साथ डिस्कस करने हैं तो आप आपके बायोलॉजी से रिलेटेड एजुकेशनल टॉपिक्स के नाम मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हो। मैं ट्राई करूँगी कि जल्द से जल्द वो टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस कर सकूँ और सिंपल और इजी लैंग्वेज में आपको बता सकूँ। अब सबसे एक रिक्वेस्ट है, जो भी Science Explored के वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं वो प्लीज़ आपके दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उन्हें भी नॉलेज मिल सके और हमें भी हमारा चैनल ग्रो करने में हेल्प मिल सके। सो, यहाँ तक हमारा वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। Thank you.